मित्रों नमः संस्कृता sanskrit devvani ganga चैनल पर हम लघुसिद्धान्त कौमुदी का प्रकरण पढ़ रहे हैं और इसके पहले तक हमने एचो यवायावह सूत्र पढ़ा, यथा संख्यम नुदेशम समानान समानाम सूत्र पढ़ा और उसके ठीक बाद अर्थात एचो यवायावह सूत्र के बाद तुरंत सूत्र आया, उसका सूत्र क्रमांक था छः एक अठहत्तर और इस सूत्र का क्रमांक है कि छः एक उन्यासी। क्लियर हो गया? तो ठीक पढ़ा गया, अर्थात यह भी अव आदेश करेगा। यह भी क्या है, जैसे एचो यवायावह सूत्र क्या करता था, अय अव आय आव आदेश करता था और कुछ शब्द उससे छूट रहे थे, उस शब्दों के बाद कुछ जो है शब्द छूट रहे थे, तो कुछ और सूत्रों का निर्माण करना पड़ा। तो इसमें बताया गया कि वांतो ई pratyay, अर्थात वांत, वांत क्या है कि वह जिसके अंत में हो, तो एचो य एचो यवायावह में अय अव आय आव, हमने चार आदेश पढ़े थे। तो अव में क्या है, वह अंत में है, आव में क्या है, वह अंत में है, अर्थात वांत का अर्थ हो गया अव और आव। वांत का अर्थ क्या हो गया, अव और आव, यही वांत है। वह अंत में हो तो वांतो ई pratyay, तो आप य का रूप चलाएंगे तो सप्तमी में ई बनता है। क्या बनता है, ई बनता है। हमने बताया कि जो सप्तमी से निर्दिष्ट होगा वह हमेशा पर में होगा। सप्तमी से जो निर्दिष्ट होगा तो यह जो है सप्तमी से निर्दिष्ट है, अर्थात यह पर में होगा। pratyay, यह सूत्र क्या कहता है कि ओ और औ के बाद, ओ और औ के बाद यदि यत प्र-, यह pratyay क्या हो, बाद में हो, यत pratyay बाद में हो तो उस ओ और औ का औ और आव आदेश होता है। क्लियर है? अब इसकी वृत्ति पढ़िए, वृत्ति में ही बातें लिखी गई हैं। यकारादौ, अर्थात यकार आदि में हो लेकिन वह यकार किसका हो, pratyay का हो। वह यकार किसका हो, pratyay का हो लेकिन पर में हो, माने बाद वाला वर्ण हो, माने ऐसा pratyay जो पर में हो लेकिन वह य से प्रारंभ होता हो, य से प्रारंभ होता हो, तो यकार आदौ यह आदि में हो ऐसे pratyay पर में रहने पर ओ दौतो, आपको सूत्र पढ़ाया था ओ दौतो कंठोष्टम, तो वही लिखा है ओ दौतो क्या लिखा है? ओ दौतो माने ओ और औ का, ओ और औ का, अव और आव, एतौ माने ये दोनों स्त माने होवे। ए ओ और औ का, अव और आव, एतौ माने ये दोनों स्त माने होवे। क्लियर है कि यकारादि pratyay पर में हो, माने यह से प्रारंभ होने वाले pratyay माने दूसरा माने उत्तर पद में हो, और ओ और औ के स्थान पर औ और आव आदेश होता है। यही सूत्र कहता है वांतो ई pratyay. क्लियर हो गया। तो एक शब्द लेते हैं, उदाहरण है, जैसे गव्यम बना है, नाव्यम बना है, तो एक शब्द हमारा क्या है? गव्यम। शब्द क्या है? गव्यम। अब इसको जब हम सिद्धि प्रक्रिया में लाएंगे तो संधि विच्छेद करेंगे तो गो प्लस यम है, गो प्लस क्या है? यम है। तो यहाँ पर यम जो है यह तद्धित का प्रकरण है, अर्थात तद्धित का pratyay है यम, और यह य से स्टार्ट हो रहा है, अर्थात यह इसमें आदमी है। सारे नियम इस पर लागू हो रहे हैं कि यकारादौ pratyay परे, यकार आदि में pratyay हो, माने यह से प्रारंभ होने वाले pratyay हो, लेकिन वह कहाँ हो? पर में, माने बाद वाला वर्ण है। क्लियर हो गया? तो बाद वाला हो गया। ओ दौतो माने गो का जो ओ है, ओ दौतो का अव और आव आदेश होगा। तो गो प्लस माने गो में जो ओ है वह क्या है? ओ है। और आगे यकारादौ pratyay परे, और यकार आदि का माने यकार माने यह pratyay भी है। क्लियर हो गया? यह तद्धित का pratyay है यत। तो इसमें जब सूत्र लगा कौन सा? वांतो ई pratyay. इस सूत्र से क्या हुआ कि ई pratyay पर में रहने पर, क्योंकि सप्तमी से निर्देशित है, पर में है, लेकिन यदि यह यत pratyay नहीं होगा तो यह सूत्र नहीं लगेगा। यदि बाद में यत pratyay होना जरूरी है, यदि यत pratyay का वर्ण नहीं है और यकार से प्रारंभ नहीं हो रहा है वह यत pratyay, तो क्या होगा? वह हमेशा यह नियम नहीं लगेगा, वहां पर हमेशा यह नियम नहीं लगेगा। हमेशा यह से प्रारंभ होने वाला हो और वह क्या हो? यत pratyay हो। क्लियर हो गया? तो यह तद्धित का pratyay था, यह pratyay था। क्लियर हो गया? तो अब यहाँ पर जब देखा गया कि गो प्लस यम हुआ तो इसको दूसरे भाषा में लिखें, ग में से ओ निकालेंगे तो बन गया ओ और प्लस यम। तो यहाँ पर एक समस्या आ गई कि स्थानीय एक था और आदेश दो थे, अर्थात दो स्थानीय दो आदेश थे। ओ और औ के स्थान पर औ और आओ होगा। इसके पहले हमने सूत्र पढ़ा था यथासंख्यम यथासंख्यम नुदेशम समानाम, कि सम संबंधे विधिर यथा संख्यम स्यात्। सूत्र का उसका वृत्ति क्या थी कि यदि सम संबंधी माने स्थानीय और आदेश की संख्या समान हो तो जिस क्रम में आदेश है, नहीं, जिस क्रम में स्थानियों की, जिस क्रम में स्थानीय उच्चारित होते हैं उसी क्रम में आदेश उच्चारित है, तो जो क्रम स्थानीय का है वही क्रम आदेश का होगा। यदि स्थानीय में प्रथम स्थान जिसका होगा वही स्थान आदेश में वही स्थान उसका होगा। तो देखा गया ओ जो है अपने क्रम में पहला स्थान रखता था और आदेश में अव जो है अपने क्रम में पहला स्थान रखता था, इसीलिए इस ओ के स्थान पर क्या आदेश हुआ? अव आदेश हुआ। किस सूत्र से? यथा संख्यम यथा संख्यम नुदेश नुदेशम यथा संख्यम नुदेशम समानाम। यहाँ तक आप समझ गए कि सम संबंधे विधेर यथा संख्यम स्यात्, अर्थात जहाँ पर सम संबंधी हो अर्थात स्थानीय आदेशों की संख्या समान हो, वहाँ पर जिस क्रम से स्थानीय है उसी क्रम से आदेश को जो है वर्णों को रखना चाहिए। या स्थानीय के स्थान पर जो आदेश स्थानीय का क्रम है उसी प्रकार उसी आदेश क्या करना चाहिए, उस स्थानीय के स्थान पर रखना चाहिए। तो यहाँ पर अब ओ को क्या हो गया? अव प्राप्त हो गया। किस सूत्र से? यथासंख्यम नुदेशम समानाम से। तो यहाँ पर जब अव प्राप्त हो गया ग अव प्लस यम, इसके बाद हमने बताया था कि अज्झीनम परेण समोजम अर्थात वर्ण सम्मेलन करेंगे तो <clears throat> वह यह में जाएगा तो क्या बन जाएगा। इसको जब मिलाएंगे सीधा सीधा हम लिख देते हैं क्योंकि आपको कई बार इसको बताया गया कि पर वर्ण में वह य के पास गया, अ जाएगा, उसके बाद ग अ के पास जाएगा, तो क्या बनेगा? नया रूप हमारा बन जाएगा गव्यम। नया रूप क्या बनेगा? गव्यम बनेगा। क्लियर है? इसी तरह से एक और इसका उदाहरण इसी हमारे लघुसिद्धान्त कौमुदी में दिया गया है, और वह हमारा उदाहरण क्या है? नाव्यम। क्या है? नाव्यम है। तो उसका सब संधि विच्छेद करेंगे, नौ प्लस यम, नौ प्लस यम। यहाँ देखा गया न प्लस औ प्लस यम, ये इसका पदच्छेद हुआ। तो यहाँ देखा गया नौ प्लस यम वांतो ई pratyay के द्वारा जब यह सूत्र लगा तो क्या हुआ, औ के स्थान पर जो है अव और आव आदेश होने लगे। स्थानीय एक था, आदेश दो थे। इसका निर्धारण करने के लिए यहाँ अनियम हुआ। नियम करने वाला जब कोई सूत्र आता है उसे परिभाषा सूत्र कहते हैं। तो परिभाषा सूत्र आया यथासंख्यम नुदेशम समानाम। सूत्र क्या आया? यथासंख्यम नुदेशम समानाम, कि सम संबंधे विधेर यथा संख्यम स्यात्। तो जहाँ पर आदेश और स्थानियों की संख्या समान होती है वहाँ पर जैसा क्रम आदेश स्थानीय का है उसी क्रम में आदेश क्या होते हैं उस स्थानीय के स्थान पर आते हैं। तो देखा गया तो यथासंख्यम नुदेशम समानाम से जो है औ के स्थान पर आव आदेश हुआ। क्या आदेश हुआ? आव आदेश हुआ। और यम था बार उत्तर पर था ही। और जब इसका हम वर्ण सम्मेलन करेंगे, वर्ण सम्मेलन माने इनको जब मिलाएंगे या अझीनम परेण संयोजम, तो यहाँ पर जब इसको मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा? नया रूप बनेगा नाभ्यम। नया रूप क्या बनेगा? नाभ्यम बनेगा। क्लियर हो गया। तो एचो ययावा, जो एचो यवा यावा सूत्र था वह सूत्र क्या कहता था कि ए आई ओ औ पूर्व में हो लेकिन परे क्या हो, कोई अच हो, कोई क्या हो, अच हो। यह सूत्र बताता था कि ओ और औ पूर्व में हो लेकिन पर में क्या हो, यह हो। प में क्या हो, यकार हो। प में क्या हो, यकार एक pratyay है, तो यत pratyay हो। तो यही चीज यहाँ बताया गया। पहले सूत्र में कोई अच पर में हो, यह क्या किया कि यह जो है परे में हो। क्लियर हो गया। तो वह सूत्र क्या बताया था कि ए ओ आई औ के बाद कोई अच हो तो आय औ आय आओ आदेश होगा। यह बताता है कि ओ और औ के बाद यदि यत pratyay का कोई वर्ण हो, अर्थात य से शुरुआत होने वाला कोई यकारादि pratyay परे, य से शुरुआत होने वाला कोई यकारादि pratyay हो और लेकिन वह कहाँ हो, पर में हो, तो उसके उस ओ और औ के स्थान पर क्या हो जाएगा, औ और आओ आदेश होगा। क्लियर हो गया। अब इसके बाद हमारा अगला सूत्र है, यह एक वार्तिक है। यह एक क्या है, वार्तिक है कि अर्ध परिमाणे च, अर्थात ऐसा शब्द अगर वह मार्ग का बोधक हो, अर्थात शब्दों को जब मिलाएं वह किसी मार्ग यथा परिणाम का वाचक कराए या मार्गवाची शब्द का निर्देश हो, अर्थ निकले, तो उसके स्थान पर भी क्या है, ओ आदेश होगा, अर्थात अव आदेश और आव आदेश होगा। तो यह वार्तिक लिखना पड़ा क्योंकि कुछ शब्द इससे छूट रहे थे। तो हम एक उदाहरण लेते हैं, गो प्लस युति, गो प्लस युति। तो यहाँ देखा गया युति शब्द जो है वह जो है मार्गवाची शब्द था। क्या था? इसका अर्थ निकला मार्गवाची। तो इस ओ का क्या हो जाएगा, अभी इसके पहले हमने पढ़ा था, तो क्या हुआ वहाँ पर, इस ओ के स्थान पर क्या हो जाएगा, अव आदेश होगा। इस ओ के स्थान पर अव आदेश होगा, तो ग हो गया, अव हो गया और युति हो गया। यहाँ भी जो है यथासंख्यम अनुदेशम समानाम सूत्र लगेगा, क्योंकि ओ और औ के स्थान पर क्या करना था, अव और आव आदेश करना था। और लेकिन यहाँ पर वांतोई pratyay नहीं लगा। क्यों नहीं लगा? क्योंकि यह मार्गवाची शब्द था, इसलिए इसमें क्या लगेगा, अर्ध परिमाणे च लगेगा। क्या लगेगा? अर्ध परिमाणे च सूत्र का प्रयोग होगा। क्लियर हो गया। उसके बाद सूत्र आएगा हमारा यथासंख्यम, यथासंख्यम नुदेशम समानाम। क्या आएगा? समानाम। क्लियर हो गया, यथासंख्य अनुदेशम समानम। तो इससे निर्दिष्ट हो गया कि, कि इस ओ के स्थान पर क्या आदेश होगा, अ आदेश होगा। जब इसको मिला देंगे तो हमारा शब्द क्या बनेगा, गव्यूति बनेगा। क्या बनेगा? गव्यूत। और इसका अर्थ होता है दो कोस। अर्थ क्या होता है? कोस। अर्थात यदि मार्गवाची शब्द हो तो ऐसे शब्दों में हमें क्या करना है, अर्ध परिमाणे च सूत्र से क्या होगा, <clears throat> गोधन युति हुआ, यथासंख्यम अनुदेशम समानाम से जो है ओ के स्थान पर अ आदेश प्राप्त हुआ, फिर वर्ण सम्मेलन किए तो गव्यूति बना, और जिसका अर्थ होता था दो कोस। यहाँ पर भी एक समस्या थी, वांतेव pratyay क्यों नहीं लगा? क्योंकि जो युति शब्द है ना वह यत pratyay नहीं है। जो ये युति शब्द है वह यत pratyay नहीं है, <clears throat> इसीलिए यहाँ पर वांतोई pratyay नहीं लगा। जो नायक शब्द है, हमने इसके पहले बनाया था नायक या पवन, ये सब सब शब्दों की सिद्धि करेंगे तो वहाँ पर जो है वांतो ई pratyay क्यों नहीं लगा? क्योंकि वह यत pratyay नहीं था, वहाँ पर एचो एचो यवा याव सूत्र लगा। उसका नियम था कि ए ओ ऐ औ के बाद यदि कोई भी अच आएगा तो ऐ औ आय आओ आदेश होगा। वांतो ई pratyay क्या बताया कि ओ और औ के बाद यदि यत pratyay हो लेकिन वह यकारादि से प्रारंभ होते हों तो वह पर में हो तो ओ और औ के स्थान पर औ और आओ आदेश होगा। ये वांतो। और यह क्या बताया कि मार्गवाची शब्द हो अर्थात मार्ग का बोध होता हो उस शब्दों से पर में, तो गो प्लस युति माने उस ओ और औ के स्थान पर क्या होगा? औ और आओ आदेश होगा। तो यह जो है एचो या वावह, एचो यवा यावह, उसके बाद यथासंख्य अनुदेशम समानाम, उसके बाद हमने पढ़ा वांतो ई pratyay अर्ध परिमाणे च। तो इतने सूत्र जो थे अय अव अव आव आदेश करते थे। अब हम अगले वीडियो में किसी नए सूत्र के साथ मिलेंगे। हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और दूसरों को भी देखने के लिए प्रेरित करें। तो बस आज के लिए इतना ही। नमः संस्कृताय, शुभ संध्या, शुभ रात्रि।